आप सभी के मांगों को लेकर एक नया बैच लेकर आया हूँ दोपहर तीन बजे की क्लास, जिसमें सामान्य अध्ययन यानी कि जनरल नॉलेज से हॉस्टल वार्डन से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। तो आइए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। नए बच्चे हैं तो चैनल को लाइक, वीडियो को सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा। बात करेंगे सामान्य अध्ययन का प्रैक्टिस सेट वन है, आज से स्टार्ट किया जा रहा है। फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी से संबंधित क्लासेस रहेगी जो आपको मिक्सेड रहेगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं फिर आज का सामान्य अध्ययन। Chhattisgarh hostel warden practice set first है, जिसमें सामान्य अध्ययन से प्रश्न रहेगा। तो सामान्य अध्ययन से टोटल 20 प्रश्न करेंगे जो आपके आने वाले एग्जाम हॉस्टल वार्डन के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। आज से अब डेली क्लास करेंगे प्रैक्टिस सेट। पहला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक भारतीय वायु में वायु मारक मिसाइल है? यानी कि देखिए जो वायु मानक मिसाइल है आपका हॉस्टल वार्डन ने 2014 में पूछा गया है। इसका answer A Pinaka, answer B Astra, answer C Akash, answer D उपरोक्त सभी। तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा इसका आंसर क्या होगा। तो मेरे हिसाब से इसका आंसर बी होगा, अस्त्र। तो डिटेल आप देख लीजिएगा जो कि है आपका, याद रखिएगा, है ना। हम अभी सामान्य अध्ययन से क्वेश्चन देख रहे हैं। यहाँ पर आपके विज्ञान से प्रश्न पूछे जाएंगे, फिजिक्स से प्रश्न पूछे जाएंगे, केमिस्ट्री से प्रश्न पूछे जाएंगे आपके हॉस्टल वार्डन में। तो आज जो हम करेंगे टोटल 20 प्रश्न करेंगे जो आपके एग्जाम में पूछ सकता है, ठीक है। तो अस्त्र हवा से हवा में मार करने वाला मिसाइल जिसे डीआरडीओ ने भारत में विकसित किया, यह भारत द्वारा विकसित पहला वायु मारक मिसाइल है। आप याद रखना कि अगर एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि भारत द्वारा विकसित का पहला मिसाइल कौन सा है तो वायु मारक मिसाइल है। सेकंड का होगा फीफा विश्व कप 2014 में, मान लीजिए आप एग्जाम दे रहे हैं तो आप लोग प्रैक्टिस सेट करके जाइएगा कि फीफा विश्व कप 2014 में गोल्डन बूट का खिताब किसने जीता है। आप मान लीजिएगा हॉस्टल वार्डन का आपका एग्जाम है और आप लोग प्रैक्टिस सेट कर रहे हैं, इस प्रकार आप लोग प्रैक्टिस सेट लगाइएगा। टोटल 20 प्रश्न है, ज़्यादा नहीं है। तो सामान्य अध्ययन में 15 से 20 नंबर प्रश्न पूछे जाते हैं और कंप्यूटर की क्लास चल ही रही है जो कि 50 नंबर के प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। इसका आंसर कितने लोगों का आ रहा है, बिल्कुल 35 लोगों का आंसर बिल्कुल सही है। इसका जेम्स रॉड्रिगेज, इसका आंसर बी होगा। और कई लोगों ने इसका आंसर लियोनस मेसी लगाया है जो कि नहीं होगा। ये आपको पूछा गया फीफा विश्व कप 2014 में, है ना। तो मैं इसलिए यह वीडियो लेकर आया हूँ प्रैक्टिस सेट, क्योंकि आपके हॉस्टल वार्डन के एग्जाम बहुत जल्द होने वाला है, मतलब बहुत जल्द इसकी वैकेंसी आने वाली है, जिसमें आप तैयार रहिएगा, है ना। तो ये आपका छत्तीसगढ़ के क्लासेस मैंने कराया था, जिसमें आज रही है सामान्य अध्ययन की जो क्लास है आज हमारा, है ना। तो भारत का संविधान वगैरह भी क्वेश्चन देखेंगे। अगर देखिए, अगर ये पैटर्न आपने देख लिया, मतलब हॉस्टल वार्डन का ऐसे ही 15 से 20 नंबर के सामान्य अध्ययन के प्रश्न आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा, है ना। पहली बार आए हैं तो चैनल को लाइक कीजिएगा, वीडियो को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि यह क्लास बहुत ही महत्वपूर्ण है।
चलिए देखते हैं, भारत से यहाँ पर पूछा गया है, भारत यानी कि प्रथम आंग्ल वुमेन भारतीय महिला बैंक ने किस वर्ष कार्य प्रारंभ किया? तो आप बताएंगे 2013 में। याद रखना इसका आंसर सी होगा, ठीक है। नेक्स्ट है आपका कि 1945 ईस्वी में आज़ाद हिंद फौज के विरुद्ध किस स्थान पर मुकदमा आयोजित हुआ। देखिए मैं यह वीडियो इसलिए लाया हूं क्योंकि बहुत लोगों ने बोला था कि सर हार्ड क्वेश्चन कराएं, हार्ड क्वेश्चन कराएं, तो ये हार्ड क्वेश्चन ही है, आपके व्यापम में इस प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे। मैं आप सभी को कह रहा हूँ व्यापम में इसी प्रकार के ऐसे ही पैटर्न पर प्रश्न पूछे जाएंगे। तो आप लोग कमेंट करने स्टार्ट कीजिए। Answer A Victoria Hall Shimla, answer B Waris Niwas Shimla, answer C Gateway of India Bombay, या आंसर डी इनमें से कोई नहीं। तो चौथा का आंसर डी होगा, इनमें से कोई नहीं, है ना। तो सही उत्तर क्या है आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि 1945 ईस्वी में आज़ाद हिंद फौज के विरुद्ध किस स्थान पर मुकदमा किया गया था। आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि कौन सा स्थान होगा। तो देखिए आप सभी को मालूम नहीं है, जिन लोगों ने आंसर नहीं दिया है तो एक बार देख लीजिएगा। 1945 ईस्वी में आज़ाद हिंद फौज के विरुद्ध लाल किला पर मुकदमा आयोजित किया गया था। देखिए दो बच्चों ने आंसर सही दिया है, लाल किला लिखा है कमेंट में, बिल्कुल सही है, है ना। चलिए माइकल फैराडे किस आविष्कार के लिए जाने जाते हैं? ये क्लास चल रही है, दोपहर तीन बजे की क्लास है, ठीक है। माइकल फैराडे किस आविष्कार के लिए जाने जाते हैं? तो माइकल फैराडे आपका सी विद्युत चुंबकीय प्रेरण के लिए जाने जाते हैं। आपका ये फिजिक्स का है ना, भौतिकी से प्रश्न पूछा गया है। तो माइकल फैराडे किस आविष्कार से जाने जाते हैं? विद्युत चुंबकीय प्रेरण से, है ना। देखिए इसीलिए कह रहा हूँ सामान्य अध्ययन में बहुत सारे, ये नहीं कि भारत के संविधान से ही प्रश्न पूछा जाएगा, क्योंकि इसमें विज्ञान से प्रश्न पूछ लिया जाएगा, कभी अगर केमिस्ट्री से पूछ लिया जाता है तो कभी फिजिक्स से, है ना। मतलब मिक्सिंग क्लास है, मतलब ये जो सामान्य अध्ययन है कहीं भी सामान्य अध्ययन से पूछ सकते हैं, विज्ञान से पूछ सकता है, बायोलॉजी कहते हैं उसको, है ना। ये कुछ भी मतलब सामान्य अध्ययन में ऐसे ऐसे प्रश्न देखने को मिलेगा जो आपको नया तरीका से नया पैटर्न में मिलेगा, है ना। तो देखिए इसको आप डिटेल में आपको बताना चाहूँगा। माइकल फैराडे ने विद्युत चुंबकीय प्रेरण की खोज 1831 में किया गया था। कब किया गया था? 1831 में ना। हाँ बिल्कुल वीडियो को लास्ट तक देख के जाइए, है ना। चलिए देखते हैं भारत का संविधान से अब देखेंगे कि निम्न में से कौन सा मंत्रिमंडल का एक प्रकार नहीं है। एग्जाम में पूछता है ना, इसलिए मैं कह रहा हूँ बार बार वीडियो को लास्ट तक देख के जरूर जाइएगा, ठीक है। युद्ध मंत्रिमंडल, संसदीय मंत्रिमंडल, रसोई मंत्रिमंडल या छाया मंत्रिमंडल। तो देखिए निम्न में से कौन सा मंत्रिमंडल जो एक प्रकार का नहीं है, तो ये आपका होगा वार कैबिनेट, यानी कि युद्ध मंत्रिमंडल जो कि एक प्रकार का नहीं है, क्योंकि देखिए संसदीय मंत्रिमंडल, रसोई मंत्री और छाया मंत्रिमंडल ये तीनों बिल्कुल सही है, जबकि यहाँ पर नहीं है पूछा गया है, तो इसका आंसर ए होगा, ठीक। चलिए अब देखेंगे सेवन क्वेश्चन कहता है कि भारत में उन्नीस सौ तिरानवे में किस न्यायाधीश के विरुद्ध पदच्युति का प्रस्ताव प्रारंभ किया गया था? सौमित्र सेन, सी रामुलु या सी राधास्वामी या डी है वी रामास्वामी। तो रामुलु कौन है, रामुलु कौन है जल्दी से बताइएगा। तो सातवां का होगा आपका डी वी रामास्वामी, बिल्कुल सही है।
देखिए अब आठवां क्वेश्चन है आपका, एक बार इसको कम कंटिन्यू करके जाइएगा, ऐसे एग्जाम में पूछेगा। भारतीय संसद के द्वितीय सदन में कौन सा सदन पूछ रहा है, दूसरा ना कि फर्स्ट, है ना। तो राज्यसभा के विषय में सही क्या है, तो याद रखना अगर राज्यसभा आपने पढ़ा होगा, कभी भी कोई भी एग्जाम से पढ़ा होगा, चाहे आप लूसेंट की बुक से पढ़े होंगे, चाहे एच आर हरिराम पटेल की बुक से पढ़े होंगे, या फिर कोई भी कोचिंग में आप पढ़े होंगे, तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा, है ना, क्योंकि हमारे यूट्यूब चैनल पर प्रैक्टिस सेट डेली कराया जाएगा। ये आपका फर्स्ट क्लास है ना हमारा, तो अगर जो ना बच्चे नए हैं तो जल्दी से जाइए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। तो भारतीय संसद के द्वितीय सदन में राज्यसभा के विषय में क्या सही है, तो देखिए इसमें तो पहला है कि उसे भंग नहीं किया जा सकता राज्यसभा को, तो बिल्कुल आएगा। उसके बाद उपराष्ट्रपति अध्यक्षता करता है तो बिल्कुल सही है। देखिए जब भी राष्ट्र राज्यसभा के बारे में बात आए तो राज्यसभा कभी भंग नहीं होता, याद रखना पहला पॉइंट। उसके बाद है कि यह एक स्थायी सदन है नहीं, तो ये आपका स्थायी सदन है, ठीक है। चौथा पॉइंट हो गया। उसी पर क्या सही है पूछा गया ना, तो उपराष्ट्रपति इसकी अध्यक्षता करता है, बिल्कुल सही है, यानी कि एक चार और पाँच बिल्कुल सही होगा, क्योंकि ये छः वर्ष का होता नहीं है। राज्यसभा का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है, पाँच साल का होता है, ठीक है। जबकि देखिए राज्यसभा का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है। आपातकाल की स्थिति में इसकी अवधि बढ़ाई जा सकती है, बिल्कुल नहीं, इसकी अवधि बढ़ाई नहीं जा सकती है राज्यसभा के विषय में, तो क्यों इसको लेंगे। राष्ट्रपति के द्वारा आंग्ल भारतीय सदस्य मनोनीत किए जाते हैं, बिल्कुल नहीं किए जाते भाई, मनोनीत तो किया ही नहीं जाता इसमें, है ना। तो रही सवाल इसमें कहाँ का होगा, तो इसका एक चार और पाँच होगा आंसर। चलिए देखते हैं किसमें है, तो देखिए यहाँ पर दिया है एक चार और पाँच, इसका आंसर सी होगा। वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक करके जाइएगा। नौवां प्रश्न भी देखेंगे, वैसे ही पूछा गया है। तो नौवां का है निम्न में से कौन सा राष्ट्रीय प्रजातांत्रिक गठबंधन का अंग नहीं है। तो चलिए अब देखते हैं कि कौन से गठबंधन का अंग नहीं है। तो पहला तो राष्ट्रीय लोक समता पार्टी बिल्कुल है, इसका अंग है ही नहीं, क्योंकि देखिए इसका अंग कौन कौन सा राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी है, है ना। तो पहले नहीं है उसको देख लेते हैं, उसके बाद हम है उसको बताएंगे। तो निम्न में से कौन सा राष्ट्रीय प्रजातांत्रिक गठबंधन का अंग नहीं है, तो चलिए देखते हैं। पहला यहाँ पर लिख लेते हैं नहीं है, है ना। उसके बाद है आपका तीसरा केरल कांग्रेस, ये भी नहीं है। उसके बाद पांचवा झारखंड मुक्ति मोर्चा, ये भी आपका नहीं है। एक तीन पाँच होगा इसका आंसर, क्योंकि जो गठबंधन नहीं है पूछा गया ना। अब मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा गठबंधन है, ठीक है। तो राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी गठबंधन है, नागा पीपुल्स फ्रंट ये भी है, और लोक जनता जनशक्ति पार्टी, ये तीनों आपका गठबंधन है, जबकि ये पहला, तीसरा और पांचवा नहीं है, है ना। तो चलिए आंसर मिला लेते हैं। देखिए यहाँ पर दिया गया आंसर सी एक तीन पाँच, आप सभी को बताया था इसका आंसर होगा सी। नेक्स्ट है, जब कोई वस्तु किसी द्रव में पूरी या अधूरी डुबोई जाती है तो उसके भार में होने वाली कमी वस्तु द्वारा हटाए गए द्रव के भार के बराबर होती है। इस सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो आंसर ए होगा आपका आर्किमिडीज ने किया था। मैं इसीलिए यह सामान्य अध्ययन की क्लास लेकर आया हूँ, ठीक है। सामान्य अध्ययन में बहुत सारे पूछे जाते हैं। करंट अफेयर की क्लास भी हम देखेंगे, दो चार दिनों के बाद हम प्रयास कर रहे हैं कि हम करंट अफेयर की क्लास भी लेकर आएंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं यहाँ फिर ग्यारहवां प्रश्न है आपका कि यदि भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा कैश रिजर्व के रेशो के काम से किया जाता है तो ऋण जो सुविधाएं बढ़ेगी, आपका आंसर ए बढ़ जाएगी, है ना। तो जो ऋण सुविधाएं होती है आपका बिल्कुल सही होगा, ठीक है। तो इसके बाद चलिए देखते हैं जो क्लास है, तो कहता है आपका निम्न में से कौन सा जैव विविधता का पिता या जनक कहा जाता है? आप देखिए विज्ञान से क्वेश्चन देखने को मिलेगा, है ना। विज्ञान से प्रश्न है आपका कि निम्न में से कौन सा जैव विविधता का जनक कहलाता है। मैं इसलिए यह हॉस्टल वार्डन का प्रैक्टिस सेट लेकर आया हूँ जिसमें आपको विज्ञान, फिजिक्स, भौतिक, केमिस्ट्री, है ना, यहाँ से सभी से एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं। सामान्य अध्ययन का मतलब वही है ना, ना कि भारत के समान होगा, सभी आएगा इसमें। तो इसका आंसर क्या होगा फटाफट कमेंट करके बताइए। बारहवां का कितने लोगों का आंसर आ रहा है कमेंट करेगा। चलिए देखते हैं कितने लोगों का आंसर सही हुआ है। तो इसका आंसर ए लगा रहे हैं तो बिल्कुल सही होगा, एडवर्ड ओ विल्सन, बिल्कुल राइट है। जितने लोगों का आंसर ए आया है बिल्कुल सही है, सही जवाब। तेरहवां प्रश्न देखते हैं कि इस राज्य के दल्ली राजहरा की पहाड़ी किस खनिज के लिए जाना जाता है। देखिए दल्ली राजहरा जो पहाड़ी है ना आपका, वो आपका जाना जाएगा लौह अयस्क के लिए, ठीक है, लौह अयस्क आएगा इसका आंसर, ठीक। चलिए, किस स्थान में अठारह सौ सत्तावन में, याद रखना अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी नहीं, तो भारतीय सिपाहियों ने सर्वप्रथम विद्रोह कहाँ किया गया था? तो अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ था आपका बैरकपुर होना चाहिए आंसर सी। तो चौदह का आंसर बिल्कुल सी है, बैरकपुर। तो एक्स किरणों का आविष्कार कौन है? देखिए जी आपका फिर से आएगा विज्ञान से क्वेश्चन पूछा गया, भौतिक विज्ञान से, है ना। तो एक्स किरणों के आविष्कार कौन है? तो एक्स किरणों के जो आविष्कार हैं sir Humphry Davy, W C Roentgen, Max Planck या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो पंद्रह का आंसर है मेरे हिसाब से मैक्स प्लांक होना चाहिए, क्योंकि जो एक्स किरणों का जो आविष्कार किया था मैक्स प्लांक ने ही किया था, है ना, मैक्स प्लांक बिल्कुल सही है। प्रथम पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य क्या नहीं था? तो देखिए इसमें नहीं है पूछा गया, इसलिए आप सभी को कह रहा हूँ पंचवर्षीय योजना की क्लास मैंने कराई है, यो एडीओ की क्लास में कराई है ना, मैंने एडीओ की क्लास में प्रैक्टिस सेट करवाया है जिसमें पंचवर्षीय योजना से संबंधित क्लासें हैं, है ना। आपने वीडियो देखना है तो जाइए डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक में दिया होगा, या फिर प्लेलिस्ट पर जाइए, आपको एडीओ की क्लास मिल जाएगी, है ना। एडीओ की जो क्लास है उसमें पंचवर्षीय योजना की क्लास उपलब्ध है, ठीक है। देखिए एक और प्रश्न पूछ रहे थे कि दो, दो से तीन लोगों ने कॉल किया था मुझे कि सर आप मेंबरशिप क्लास के लिए, तो उसके लिए एक और वीडियो बना दिया था मेंबरशिप की क्लास के बारे में। तो आपको कैसे जुड़ना है तो आपको देख लीजिएगा, जैसे मेरा सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, है ना, मेरे चैनल पर जाइए, जैसे आपको सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है वहाँ पर आपको ज्वाइन लिखा होगा, ज्वाइन ऐसा करके गोल से ज्वाइन करके दिखा होगा, उसको आप click कर लीजिएगा, वहाँ पर आप मेंबरशिप क्लास जुड़ पाएंगे, ठीक है। तो देखिए पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य क्या क्या है और क्या नहीं है, तो एग्जाम में पूछा जाता है तो आपको पूरा अच्छे से पढ़ लेना चाहिए कि पंचवर्षीय योजना कब लागू हुआ, कहाँ लागू हुआ, सर्वप्रथम कहाँ लागू हुआ था, ये सब आपको पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि एग्जाम में कभी भी ऐसे ऐसे प्रश्न पूछ सकते हैं, है ना। तो यहाँ पर उद्देश्य के बारे में पूछा है कि उद्देश्य नहीं है, है ना।
तो देखिए इसका आंसर होगा आपका सी, मूल्य स्थिरता को नहीं जोड़ा गया है, क्योंकि इसमें जो पंचवर्षीय योजना है आपका कृषि पर केंद्रित करना, कृषि पर ध्यान केंद्रित करना, तीव्र औद्योगिकरण करना और परिवहन, ये तीनों ही आएगा आपका पहला, दूसरा और चौथा जो है ना आपका वो उसका उद्देश्य है, जबकि तीसरा आपका उद्देश्य में नहीं है, ठीक है, मूल्य स्थिरता आएगा। चलिए सत्रह का क्वेश्चन देखते हैं कि पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में विजयनगर साम्राज्य तथा दक्षिणी मुस्लिम राज्यों के बीच कौन सा युद्ध लड़ा गया था। दो हज़ार चौदह में पूछा गया है हॉस्टल वार्डन में, तो आप लोग बताइएगा इसका आंसर तालीकोटा। तो आंसर पहले से लगा रहे, बिल्कुल सही है, मतलब बच्चे अच्छे प्रैक्टिस सेट कर रहे हैं। इसका आंसर होगा तालीकोटा, और किसी का आंसर आया नहीं है, ये सभी गलत बोल दिए, पहला ही ले लिए हैं, तो और क्या कह सकते हैं भाई, इतना सरल क्वेश्चन है बोल रहे हैं, है ना, मेरे लिए कठिन लग रहा है भाई क्वेश्चन, जो पढ़े उनके लिए सरल होगा, है ना। डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन के जनक के रूप में जाने जाते हैं, कमेंट करके बताइएगा डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन किसके रूप में जाना जाते हैं। पीत क्रांति, पीत नहीं है पीली क्रांति है ना, चलिए कोई दिक्कत नहीं, मिस्टेक हो जाता है। श्वेत क्रांति, लाल क्रांति या हरित क्रांति, तो बिल्कुल सभी बच्चों ने आंसर दे रहे हैं डी हरित क्रांति। तो डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन जो है ना आपका हरित क्रांति के नाम से जाने जाते हैं, बिल्कुल सही आंसर है, कोई दिक्कत नहीं है, वेरी गुड। चलिए उन्नीस का आप लोग बताइएगा कि अशोक के शासनकाल में पाटलिपुत्र में आयोजित तृतीय बौद्ध संगति के सभापति कौन है। तो आप सभी को एक और बात याद रखना होगा, ये जो बौद्ध संगति है आपका ना, प्रथम, द्वितीय और तृतीय और चतुर्थ, ये चारों जो बौद्ध संगति है ना उसको अच्छे से रट लीजिएगा, क्योंकि कभी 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 एग्जाम में, अभी पीएससी के एग्जाम में पूछ लिया था, पूछ लिया गया था कि इसके शासक के बारे में, है ना, तो इसके अध्यक्ष का और शासक का एक बार अच्छे से पढ़ लीजिएगा, मतलब जो संगति है बौद्ध संगति उसको पढ़ लीजिए, क्योंकि जो तीसरा संगति है आपको पीएससी एग्जाम में पूछ लिया था, है ना। तो मैं इसीलिए कह रहा हूँ जो संगति है बौद्ध संगति इसको एक बार अच्छे से पढ़ लीजिएगा ना, रिवाइज कर लीजिएगा। तो ये भी पीएससी एग्जाम में पूछा गया है, जो आपकी दो हज़ार अभी तेईस में हुआ है ना, अभी जो पीएससी का एग्ज़ाम जनवरी फरवरी में, उसमें पूछा गया था। तो इसका आंसर आपका मोगलीपुत्र होगा, क्योंकि मैंने भी ये एग्ज़ाम दिया था पीएससी का, जिसमें मैंने यहाँ पर महाकश्यप लगा दिया था, बिल्कुल गलत होगा ना, मैं मेरे को पता ही नहीं था कि मतलब जो संगति पढ़ा हुआ था लेकिन याद नहीं था, तो मैं वही आंसर ए लगा लिया था। मैं भी ये एग्ज़ाम देने गया था पीएससी का, तो ये क्वेश्चन मेरे से गलत हो गया है ना, कोई दिक्कत नहीं है, हो जाता है मिस्टेक कभी कभी, याद नहीं होता। तो आप लोग वीडियो को अगर एक बार में याद नहीं होगा तो वीडियो को दोबारा याद कर लीजिएगा, या फिर दोबारा आप लोग प्रैक्टिस सेट कर लीजिएगा, फिर डाउनलोड कर लीजिएगा, है ना। एग्जाम में कभी भी जाओ ना तो ये वीडियो एक बार ज़रूर देख लेना, है ना, क्या पता कि एक दो क्वेश्चन यहाँ से आपके मिल जाएगा, है ना। तो अशोक के शासनकाल में पाटलिपुत्र में आयोजित तृतीय बौद्ध संगति के सभापति आपका मोगलीपुत्र थे। तो एक बार आप सभापति से एक बार देख लीजिएगा। और मैं कहूँ तो भारत के सामान्य अध्ययन में आप लोग सबसे ज़्यादा राज्यसभा और लोकसभा से क्वेश्चन देखना और मंत्रिपरिषद से, क्योंकि मंत्रिपरिषद एक ना एक एग्जाम में आता है। ये भी आप आर्टिकल नंबर बता दे रहा हूँ, उसको पढ़ लेना। आर्टिकल नंबर पचहत्तर और चौहत्तर और तिहत्तर, ये थोड़ा टॉपिक है, उसको अच्छे से पढ़ लेना, ठीक है। मंत्रिपरिषद वगैरह से है जो कि आता है एग्जाम में। एक और है आपका एटी नंबर का, आर्टिकल नंबर एटी, लोकसभा और राज्यसभा से एक बार और क्वेश्चन पढ़ लेना है। यहाँ पर पूछता है कि अगर पूछ लिया जाए कि लोकसभा का कार्यकाल कितना होता है, राज्यसभा का कार्यकाल कितना होता है, कि राज्यसभा का कौन कौन से सदस्य हैं, कौन कौन शामिल है, ये सदस्य नहीं है। राष्ट्रपति से भी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, उपराष्ट्रपति ज़्यादा क्वेश्चन पूछते हैं, जो आर्टिकल नंबर सिक्सटी वन में है ना उपराष्ट्रपति, हाँ बिल्कुल सही है। और जो कार्यपालिका आपका बावन में है, जिसमें वो तिरपन में आपका राष्ट्रपति संबंधित है, है ना। तो ये जो टॉपिक आप आर्टिकल नंबर पढ़ लीजिएगा, क्योंकि सामान्य अध्ययन में राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति, जो आपको उपराष्ट्रपति बताया ना, तो इकसठ है, और राष्ट्रपति आपका तिरपन से स्टार्ट होता है ना। तो एक बार उपराष्ट्रपति और राज्य राष्ट्रपति से देख लेना, और एक लोकसभा और राज्यसभा से क्वेश्चन देख लेना, और एक और है आपका मंत्रिपरिषद से। फिर उसके बाद आप इसमें चले जाना, यहाँ पर कमेंट ना करें ना, फिर आप इसके बाद इसमें चले जाना, क्या बोलते हैं ये ये क्या बोलते हैं यार, एक मिनट, बारह से छत्तीस, बारह से छत्तीस कौन सा आर्टिकल नंबर है, कौन सा आएगा आपका बारह से छत्तीस में कौन सा है, भाग तीन है क्या? हाँ भाग तीन है ये आपका, भारत के संविधान से क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ ना, भारत के संविधान में भाग तीन से ये बारह से पैंतीस की छत्तीस है, आप लोग देख लेना, याद नहीं है उतना, है ना, बारह से पैंतीस होगा वो वो एक बार देख लेना, ठीक है, क्योंकि ये ये वाला भी आर्टिकल नंबर देख लेना, यहाँ से कमेंट ना करें ना, बार बार कह रहा हूँ मैं आपको। ये फोर्टी एट देख लेना, फोर्टी एट आर्टिकल नंबर जिसमें कृषि से संबंधित है, कृषि वगैरह से, वो भी देख लेना, और ये फिफ्टी वन का भी देख लेना, फिफ्टी वन का यहाँ से भी पूछे जाते हैं। और एक और है फोर्टी एट का आर्टिकल नंबर, कमेंट ना करें ना, बार बार कह रहा हूँ मैं आपको, फोर्टी एट का कभी देख लेना, ठीक है। चलिए लास्ट क्वेश्चन देखेंगे, तो अनुवांशिकता के नियम का आविष्कार है, तो अनुवांशिकता के नियम का आविष्कार कौन है, तो इसका आंसर ग्रेगर जॉन मेंडल होगा, ठीक है, ऑप्शन डी। आपके विज्ञान से क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। ऐसी और भी देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और अधिक से अधिक शेयर करें, है ना। बेल आइकन घंटे को ऑल पर सेट कर लो ना, जब भी मैं रिलेटेड वीडियो अपलोड करूँगा नोटिफिकेशन के माध्यम से मिल जाएगा, है ना। तो यह वीडियो आपको कैसा लगा एक बार कमेंट करके बताइएगा। ये आपका पार्ट वन वीडियो था। अगर आपका यह जैसे कि आप सभी का कमेंट आता है कि सर पार्ट टू वीडियो लेकर आओ, अगर आप लोगों पार्ट टू वीडियो देखना चाहते हैं तो कमेंट कीजिएगा डिस्क्रिप्शन के नीचे कि पार्ट टू वीडियो चाहिए सर हमें करके, हम थोड़ा मेहनत करके और भी कोशिश करेंगे कि ऐसे क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, आप सभी के लिए धन्यवाद, ठीक है। एक बच्चे पूछ रहा था कि सर क्लासेस का टाइम देखिए, अब मैं सामान्य अध्ययन से जो क्लास लूँगा ना, आपको दोपहर तीन बजे की क्लास रहेगी, और कंप्यूटर की क्लास आपका रहेगा साढ़े सात से साढ़े नौ के बीच में ना, हाँ वहाँ पर आपको मिल जाएगी। और एक करंट अफेयर की क्लास कुछ कोशिश कर रहे हैं कि लाने का समय, आपका समय अभी नहीं बता पाएंगे क्योंकि उसका भी तैयारी नहीं कर पाए हम लोग, प्रयास नहीं किए हैं कि करंट अफेयर की क्लास, बहुत बच्चे कहे थे कि सर करंट अफेयर की क्लास लाओ करके, तो कुछ दिनों में हम आपको बता देंगे समय, है ना। तो आप लोग बने रहिएगा वीडियो पर, और जो बच्चे नए हैं तो एक बार वीडियो को लाइक करके जाइएगा, ठीक।